मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हैंड की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस नंबर पर WhatsApp मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक रेक्टेंगल की शेप बना रही है, कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की, जो यहाँ पर इंडिकेट करती है काफी ज्यादा एनालिटिक टाइप की पर्सनालिटी को, काफी हार्डवर्किंग और अच्छी एनर्जी वाली नेचर भी इनकी रहेगी, क्योंकि इनकी जो फिंगर्स हैं काफी थिक नजर आ रही हैं। फिंगर्स में सूर्य फिंगर की अगर लंबाई को देखा जाए तो काफी अच्छी लंबाई है सूर्य फिंगर की, और बृहस्पति फिंगर थोड़ी शॉर्ट होती हुई नजर आ रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पर यह इनकी सूर्य फिंगर है जो अच्छी लेंथ में होने के साथ साथ शनि फिंगर के बिल्कुल इक्वल पहुंचती हुई, जो यहाँ पर इंडिकेट करती है एक रिस्क टेकिंग टाइप की पर्सनालिटी को। ऐसे व्यक्ति का सोशल सर्कल भी काफी अच्छा रहता है और काफी अच्छी क्रिएटिविटी व्यक्ति के भीतर रहती है जिनकी सूर्य फिंगर की लंबाई अच्छी हो, लेकिन साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति काफी एडवेंचरस होते हैं, रिस्क टेकर होते हैं। अपने धन के मामले में भी ऐसी जगहों पर केवल इन्वेस्टमेंट कर बैठते हैं जहां पर धन का लॉस होने के भी इक्वल चांसेस रहते हैं, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं या म्यूचुअल फंड्स जैसी इन्वेस्टमेंट्स भी करने की टेंडेंसी ऐसे व्यक्तियों की रहती है। और शनि फिंगर यहाँ पर काफी स्ट्रेट है। शनि फिंगर का बिल्कुल स्ट्रेट होना और काफी अच्छी थिकनेस में होना यहाँ पर इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति काफी हार्डवर्किंग नेचर के भी रहते हैं। और गुरु फिंगर की अगर बात की जाए तो गुरु फिंगर स्ट्रेट है काफी अच्छी तरह से, लेकिन साइज में थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है। अगर हम कंपेयर करते हैं इनके सूर्य माउंट के साथ, सूर्य फिंगर के साथ, तो थोड़ी साइज में शॉर्ट होने की वजह से लीडरशिप क्वालिटीज में थोड़ी सी कमी व्यक्ति के आ सकती है और फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में भी थोड़ी सी वीकनेस रहने के चांसेस रहते हैं जब बृहस्पति फिंगर शॉर्ट हो। मरकरी फिंगर की अगर बात की जाए तो काफी अच्छी लेंथ में मरकरी फिंगर यहाँ पर इंडिकेट करती है कि कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसे व्यक्ति के काफी अच्छे रहते हैं और बिजनेस स्किल्स भी ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छे रहते हैं। और फिंगर्स के बीच में जो गैप नजर आ रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इन दोनों फिंगर्स के बीच में काफी अच्छा मेजर गैप है। जो इस तरह का गैप रहता है यह इंडिकेट करता है काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट टाइप की नेचर को। ऐसे व्यक्ति अपने डिसीजंस अपनी मर्जी से लेते हैं, किसी का इन्फ्लुएंस इनके ऊपर नहीं हो सकता। और जिनकी फिंगर्स खास तौर पर मरकरी और सूर्य फिंगर में गैप हो, ऐसे व्यक्ति थोड़े से जिद्दी स्वभाव के भी रहते हैं। ओवरऑल फिंगर्स के ऊपर छोटी-छोटी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं जो काफी अच्छी मानी जाती हैं। आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पर क्लोजअप में।
कुछ इस तरह की छोटी रेखाएँ और लगभग सभी फैलेंजेस के ऊपर ऐसी खड़ी रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति की जो नेचर रहती है काफी फ्रेंडली और सोबर नेचर रहती है। और थिकनेस अगर आप यहाँ पर फिंगर्स की देखें तो काफी अच्छी थिक फिंगर्स हैं, जिसकी वजह से अच्छी एनर्जी और स्टैमिना इनके भीतर रहने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद इनकी सभी रेखाओं को भी यहाँ पर चेक करेंगे। तो अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनके सभी माउंट्स काफी अच्छी पोजीशन में है, कोई भी माउंट ज्यादा लो सेट नहीं हो पा रहा है। एक बहुत अच्छा आर्च यहाँ पर इनकी फिंगर्स की सेटिंग से बनता हुआ। और अगर हम वन बाई वन सभी माउंट्स को देखते हैं तो सबसे पहले बृहस्पति माउंट को ही चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बृहस्पति माउंट का जो एरिया है काफी अच्छा उभरा हुआ एरिया है और बृहस्पति फिंगर थोड़ी शॉर्ट जरूर है, लेकिन यहाँ पर बृहस्पति माउंट काफी पॉजिटिव नजर आ रहा है। एक उभरा हुआ बृहस्पति माउंट जिनके भी हाथ पर रहता है, ऐसे व्यक्ति काफी ज्ञानवान होते हैं, नॉलेजेबल होते हैं और ऐसे व्यक्ति की विजडम बहुत अच्छी रहती है। फिंगर का शॉर्ट होना यहाँ पर कुछ कमियां जरूर लाता है इस तरह के प्रभावों में, लेकिन ओवरऑल नॉलेज के मामले में, स्पिरिचुअलिटी के मामले में यह व्यक्ति काफी लकी रहते हैं। घर से दूर रहने के चांसेस बन सकते हैं, बिजनेस के सिलसिले में या स्टडीज के सिलसिले में ऐसा व्यक्ति कुछ समय तक घर से दूर रह सकता है। अदरवाइज यहाँ पर फैमिली के सुखों में कमी नहीं आती जब यह माउंट उभरा हुआ हो। और इसके साथ साथ अगर इनके शनि माउंट को देखा जाए, शनि माउंट यहाँ पर काफी प्रोमिनेंट है, बहुत ज्यादा दब नहीं रहा है, लेकिन शनि रेखा यहाँ पर स्ट्रांगली शनि माउंट तक नहीं पहुँच पा रही, जिसकी वजह से लाइफ में काफी स्ट्रगल भी व्यक्ति को करना पड़ता है। और लाइफ में शनि रेखा का वीक होना इस तरफ इंडिकेशन भी देता है कि व्यक्ति को कुछ समय तक हार्डशिप्स का सामना करना पड़े। जैसे आपको दिखाना चाहूँगा इनकी भाग्य रेखा से, आप देख सकते हैं जैसे इनकी भाग्य रेखा जो बिल्कुल बेस से चल रही है, कुछ इस एरिया से बिल्कुल स्ट्रांग होकर ऊपर की तरफ बढ़ती हुई और यहाँ आकर यह रेखा थोड़ी सी वीक पड़ रही है। उसके बाद इस रेखा को दो भागों में डिवाइड होते हम देख सकते हैं, इस तरह डबल लाइन होती हुई ऊपर की तरफ चलती हुई। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यह जो एरिया है यहाँ पर यह रेखा थोड़ी सी कमजोर होती हुई, लगभग यहाँ पर 33 की एज के बाद से थोड़ी सी दिक्कतें लाइफ में आ सकती हैं, हार्डशिप्स रह सकती हैं। फिर 36 की एज के बाद यहाँ पर डबल होती हुई रेखा काफी सपोर्ट करेगी इनको और 36 की एज के बाद ऐसे व्यक्ति को लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस देखने को मिलती है। आगे अगर देखा जाए तो यहाँ पर आकर लगभग यह जो एज रहेगी 55 की, 55 की एज के बाद फिर से थोड़ी सी स्ट्रगल लाइफ में आने के चांसेस रहेंगे, क्योंकि इस एज के बाद यह रेखा फिर से रुकती हुई नजर आ रही है। इस रेखा का रुकना यहाँ पर इंडिकेट करता है कि व्यक्ति को मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी, यानी कि अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर काम करना पड़ेगा। अदरवाइज और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर यह रेखा रुकती है तो थोड़ा बहुत कई बार फाइनेंशियल इश्यूज का भी व्यक्ति को सामना करना पड़ता है, लेकिन जब कोई व्यक्ति हार्डवर्किंग होता है तो ऐसी परिस्थितियों से निकल जाता है और लाइफ में आगे प्रोग्रेस कर लेता है।
आगे चेक करते हैं इनके सूर्य माउंट को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका सूर्य माउंट काफी अच्छा नजर आ रहा है, लेकिन सूर्य रेखा यहाँ पर स्ट्रांगली नजर नहीं आ रही, बहुत ही बारीक कुछ रेखाएं यहाँ पर दिखाई पड़ रही हैं। कुछ इस तरह की रेखाएं आप देख सकते हैं छोटे साइज की सूर्य माउंट के ऊपर नजर आ रही हैं। एक से ज्यादा रेखाएं इस माउंट के ऊपर होना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति मल्टीटास्किंग हो सकता है, एक से ज्यादा तरह के कामों में सक्षम हो सकता है। और यह जो खड़ी रेखाएं हैं व्यक्ति को थोड़ा सा कंफ्यूज भी करती हैं, क्योंकि ऐसे व्यक्ति के भीतर प्रतिभाएं काफी होती हैं, कैपेबिलिटीज कई तरह की होती हैं, आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी होती हैं, मल्टीटास्किंग टाइप की पर्सनैलिटी व्यक्ति की होती है जिनके इस माउंट के ऊपर ऐसी खड़ी रेखाएं हों। और इसी वजह से ऐसा व्यक्ति कई बार अपना करियर का चुनाव करने के मामले में भी थोड़ा सा कंफ्यूज्ड रहता है और काफी लंबे समय के बाद सही करियर में आ पाता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर इनका जो मरकरी माउंट है, मरकरी माउंट लो सेट नहीं हो रहा, काफी अच्छी पोजीशन में है। यहाँ से अगर हम इस लाइन को देखते हैं तो यह एक अच्छी स्पेस इनके मरकरी माउंट को मिल पा रही है। मरकरी माउंट का अच्छी स्पेस में होना, मरकरी फिंगर का लंबाई में होना व्यक्ति के बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रॉन्ग करता है। ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी अच्छे रहते हैं। और मरकरी माउंट के ऊपर अगर खड़ी रेखाएं मौजूद हों, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग तो नहीं लेकिन कुछ हल्की खड़ी रेखाएं इस माउंट के ऊपर मौजूद हैं। ऐसी रेखाएं व्यक्ति को काफी लाभ देती हैं, व्यक्ति को व्यक्ति के भीतर हीलिंग क्वालिटीज आ जाती है जब खड़ी रेखाएं इस माउंट के ऊपर हों। लेकिन अगर यहाँ पर छह से सात खड़ी रेखाएं हों तब इसके प्रभाव सबसे ज्यादा होते हैं। और मैंने बहुत से हैंड्स में देखा है कि ऐसे व्यक्ति जिनके मरकरी माउंट के ऊपर छह सात खड़ी रेखाएं हों, किसी न किसी तरह से सोशल वर्क में या मेडिकल फील्ड से जुड़े देखे हैं। तो यहाँ पर भी हीलिंग क्वालिटीज रहेंगी, दूसरों के प्रति सिंपैथेटिक नेचर व्यक्ति के भीतर आ जाती है जब ऐसी खड़ी रेखाएं यहाँ पर हों। और यह रेखाएं इन्हें काफी हेल्प करेंगी बिजनेस करने के मामले में भी। अगर बिजनेस में जाते हैं तो यहाँ पर यह इनके लिए लाभदायक रहेंगे। और इवन अगर जॉब के क्षेत्र में ऐसा व्यक्ति जाता है तो वहां पर भी व्यक्ति को कैलकुलेशंस के मामले में और कम्युनिकेशन के मामले में काफी हेल्प मिलती है मरकरी की तरफ से। आगे देखते हैं हम यहाँ पर इनकी लाइन ऑफ हार्ट को। आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन काफी अच्छे कर्व में नजर आ रही है और विष्णु सिंबल यहाँ पर क्रिएट कर रही है। कुछ इस तरह की इनकी हार्ट की लाइन और यहाँ पर एक वी सिंबल बनता हुआ, इस तरह का सिंबल जब भी हार्ट की लाइन के अंत में बनता है इसको काफी लकी माना जाता है। जिनके भी हाथ पर ऐसा विष्णु चिन्ह होता है ऐसे व्यक्ति काफी भाग्यशाली होते हैं और खास तौर पर प्रोग्रेस के मामले में यह लाइन काफी हेल्प करती है। यह चिन्ह काफी मददगार होता है व्यक्ति को प्रोग्रेस करवाने में। लेकिन जिनके भी हाथ पर यह चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा मैं यही सुजेस्ट करता हूं कि कभी भी किसी गलत तरीके से पैसा कमाने की कोशिश ना करें, क्योंकि अगर कोई भी अनफेयर मीन यूज कर पैसा कमाते हैं तो लाइफ में प्रोग्रेस रुक सकती है और लाइफ में हर्डल्स, ऑब्स्टेकल्स आ सकती हैं। तो अगर ऐसा व्यक्ति जिनके हाथ में विष्णु चिन्ह है, सही रास्ते पर चलता रहे, ईमानदारी से काम करे तो लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस इन्हें देखने को मिलती है। आगे आप देख सकते हैं कर्व अच्छा है इस लाइन का, ऊपर की तरफ मुड़ती हुई यह रेखा है, जिसकी वजह से एक केयरिंग टाइप की नेचर रहेगी, थोड़ी सी इमोशनल नेचर रहने के चांसेस भी इस तरह की रेखा दर्शाती है। ओवरऑल काफी अच्छी और पतली रेखा है, जिस वजह से हार्ट की हेल्थ में इनको हेल्प मिलेगी। लेकिन यहाँ पर आकर लगभग अगर देखा जाए 50 के आसपास की एज में आकर थोड़ी सी वीकनेस आ रही है, जिस वजह से ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ सकता है और कुछ ब्रांचेस हार्ट की लाइन से नीचे की तरफ चलती हुई, ऐसी ब्रांचेस अगर हार्ट हार्ट की लाइन पर हो तो ऐसे व्यक्ति को इमोशनल सेटबैक्स मिलते हैं। लाइफ में उन्हीं लोगों से व्यक्ति को इमोशनल सेटबैक मिलते हैं जिनके ऊपर ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा भरोसा करते हैं। आगे आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को, माइंड की लाइन यहाँ पर बहुत अच्छी नजर आ रही है, एक लंबी माइंड लाइन जो इन्हें बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाली है। शार्प मेमोरी व्यक्ति की रहती है, पुरानी से पुरानी बातों को मेमोराइज करके रखना, याद करके रखना ऐसे व्यक्ति की खूबी रहती है जिनके हाथ में इस तरह की एक लंबी माइंड की लाइन मौजूद हो। और इस लंबी माइंड लाइन का एक नुकसान भी रहता है कि कई बार ऐसा व्यक्ति पुरानी बातों को भूल नहीं पाता और आगे नहीं बढ़ पाता, मूव ऑन करना रहता है लाइफ में, जैसे कभी कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो उसको भूल कर आगे बढ़ना पड़ता है, तो ऐसी परिस्थितियों में ऐसे व्यक्ति को मुश्किल का सामना करना पड़ता है। अदरवाइज धन के लिए यह लाइन काफी अच्छी है, एक शार्प माइंडेड पर्सनैलिटी रहेगी, काफी अच्छी मेमोरी व्यक्ति की रहती है जिनकी लंबाई में हो इस तरह से रेखा। और अगर हम यहाँ पर इनकी लाइफ लाइन को चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं लाइफ लाइन यहाँ 70 के आसपास की बहुत स्ट्रांग होकर चल रही है और इस एज के बाद यहाँ पर आगे वीकनेस के साथ यह रेखा बढ़ रही है और यहाँ पर टच हो रही है, जो इंडिकेट करती है कि थोड़े हेल्थ इश्यूज आफ्टर 70 इन्हें आने की संभावना रहेगी। और एज जो है 80 के आसपास रहने के चांसेस हैं, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी हेल्थ वीक होने के चांसेस हैं, क्योंकि अगर आप देखें तो यह जो रेखा है इनकी, यह आगे बढ़ रही है और कंटिन्यू हो रही है और बीच में एक आपको गैप जैसी स्थिति यहाँ पर इनकी नजर आ रही होगी, लेकिन इस गैप को फिल करने का जो काम करती है वो भाग्य रेखा करती है। जैसे यह रेखा साथ साथ चल रही है, यह इस गैप को फुलफिल करती है और कोई भी प्रॉब्लम लाइफ में नहीं होती। एज व्यक्ति की लंबी रहती है, लेकिन फिर भी कुछ हेल्थ इश्यूज आने की संभावना 70, 65 और 70 के बीच में यहाँ पर रहने की संभावना रहेगी। और अगर हम बात करें इनके शुक्र माउंट की, काफी अच्छा शुक्र माउंट है, उभरा हुआ एरिया, जिस वजह से व्यक्ति के भीतर थोड़ी सी कामुकता अधिक रह सकती है और यह माउंट उभरा हुआ व्यक्ति को थोड़ा खर्चीला भी बनाता है। इस वजह से धन संचय में भी थोड़ी सी दिक्कतें आ सकती हैं, लेकिन ऐसा व्यक्ति काफी अच्छी लाइफ एंजॉय करता है, हर तरह की कंफर्ट्स व्यक्ति को लाइफ में मिल जाती हैं। और अगर हम चंद्र माउंट की बात करें तो काफी क्लियर है चंद्र माउंट, यहाँ पर कोई भी नेगेटिव लाइंस नहीं है, जिस वजह से माइंड की स्टेबिलिटी व्यक्ति काफी अच्छी रहती है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में।